ग्राम पच्चायत कर रहा भाटा परा मैं बिजली की समस्या से लोग परिशान विवाग की लचर विवस्ता से जूज रहे लोग सूचना के बाद भी नहीं किया जा रहा है मैंटिनेंस का कार्या आपको बता दें की बेल तरह डिवीजन छेत्र के ग्राम कर रहा भाटा पारा मैं तीन दिन से एक फेस लाइट बंद है जिससे लोग वोल्टेज की समस्या आ रही है साल भर से सडक निर्मान कार्य में पानी टंकी का पाईप फोर जाने की विज़े से महले वाज़ियों को पानी की समस्या तो है ही जिसका मरमत कार्य अब तक नहीं किया गया है लोग वोल्टेज के कारण घरों में लगे पंप भी नहीं चल पा रहे हैं ग्रामिडों ने विवाग से समस्याओं पर जल्द से जल्द नेराकरण करने का अग्रे किया है अन्यथा उग्र आंदोलन करने की चेतावनी दी है प्राइमेटीनीज ब्लासपूर से राहुल स्रिवास की खास रेपोर्ट विजली की शक्राइब विजली वस्ता हमारे यहां विगत लगवाग एक डड़ साल से लगातार चलते आ रहा है इसमें लगातार विगणता हुआ जीड़ है मतलब हम लोग अगर कंप्लेंड करते ह इस तेट तर समस्या लगातार बनते आ रहा है और उसके सास सात में जैसे घरों में पानी भरने के लिए विए पानी का खिलत लगातार बढ़ते जा रहा है इसका कारण यह है कि रोड निरमार के पाइपला था जो घरों तक पानी पहुश्ता था तो वो कहीं ने कहीं यहां पर पाइप बगर में पानी तूप गया जिसके करणा यहां पहुंच नहीं पा रहा है और लोल्टेक्निकार भड़ों का जो पंप है यह चलता नहीं है इसकारण हर घर में पानी के समस्या का लगातार समस्या बढ़ते जा रहा है और रही बात यहां दो दिन-तिन तक लगाता लाइट बन हो जाता है जिससे पुरे ग्राम वाश्य को यह समस्या का सामना करता है हम लोग जब शिकायत करते हैं तो बेलतरा डिलिजन से यह बात कहा जाकि यहां करमचारी का थोड़ा अभाव बने करना वह समस्या लेकिन करमचारियों का अभाव होने के करने लगातार और आपको अरेंज करना करमचारी कर रहें तो कम से कम थोड़ा शुधार लाना जरूरी है मेरे रहां तक